बिग बॉस 17 में अंकिता लुखंडी से जुड़ा एक बवाल चर्चा में बना हुआ है चानल पर एक प्रोमोश शेयर किया गया जिससे देकर ऐसा लग रहा है कि अंकिता और विकी जैन ने भार की इंफॉर्मिशन लेकर नियम तोड़ा है बिग बॉस मुनवर कोई कॉडियो सुनवाते हैं मुनवर भार आकर बोलते हैं कि उन्होंने अंकिता की अवाज सुनी कि वो डॉक्टर से भार की जानकारी ले रही थी ये बात सामे आते ही घरवालों में गुस्सा है साथी दर्शक भी भड़क से गए है अब एक ट्विटर हांडल पर इस घटना से जुड़ा एक पोस्ट शेय किया गया इसमें लिखा हुआ है कि अंकिता लोखंडी पी आर्पी ट्वीटमेंट लेती है जिसमें वो हर दो से चार हफ़ते में डॉक्टर से पी आर्पी सेशन लेती है पियार भी सेशन हेयर लॉस और गंजेपन के लिए किया जाता है जब डॉक्टर ट्रीटमेंट देते हैं तो अंकिता की तीम भार सी सूचनाई अंदर भेज देती है इस सूचना के अधार पर घर के अधार उनका भेवार बदल जाता है कल मुनमर फारुकी को आईक्राइव रूम में बुलाया गया और वीडियो दिखाया गया जिसमें अंकिता डॉक्टर सी भार की सूचनाई ले रही थी अध सदा के तौर पर अंकिता की सर्विस बंद की जा सकती है आपको बता दे कि शो में ये बात पहले भी उठ चुकी है कि विक्की बार ने स्ट्वीट में लेते है इस ट्वीट में ये भी लिखा है कि बिग बॉस अंकिता को लंबे समिश से गलत फायदा उठाने देते रही है वो हमेशा मॉर्निंग एंटिंग के बाद भी सोती रही है जब तक उनकी कुकिंग का वक शुरू नहीं हो जाता वो सोती रहती है ये समझ नहीं आ रहा है कि मेकर्स ने अचानक उनका भांडा फोनने का फैसला क्यो लिया हो सकता है कि उन्होंने या उनकी तीम ने कोई बड़ा कॉंट्राक्ट तोड़ा हो आपको बतादे कि चानन ने एक क्लिप शेयर की है जिसमें अंकिता लुखंडे फूट फूट का रूती हुई नजरा रही है जिसके बाद एक एक यूजर ने कॉमेंट किया है एक सीजन में बिग बॉस ने बार बार इंटरफेर करके अपना शोग खुद ही बरबाद कर लिया है एक और फान ने लिखा कि अरे अंकिता जी जब आपको भार की सूचना नहीं मिल पाएगी तो अब आप रो रही है अगर आप सही थी तो आपको लड़ना चाहिए था एक कॉमेंट है ये गलत है नियम है तो नियम है चाहिए वो फिर कोई भी हो